तुम कैसे हैं आप सभी में Dr. Ananjas फिर से अपने YouTube चनल पर आप सभी का स्वाधित कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं कि सभी ठीक है मस्त हैं और हम चल रहे हैं अंतिम प्रहार की सीरीज पे जी हाँ बिल्कुल अंतिम प्रहार की सीरीज पे 7th आउट आप 11 पर चल रहा हूं मैं साथ 11 का स्कोर हो गया है पूरे 11 आज कराने हैं मेरा लक्ष है कि 11 वीडियो आपके लिए बनाऊंगा और 11 टॉपिक्स आज ही अप्लोड करेंगे और आपको 11 इंपोर्टेंट क्योशन के डिटेल एनालिसिस करूँगा पूरी जान लगा रहे हैं सिग्मा पर आ चुका हूं मैं सिग्सिग्मा पर आ चुका हूं टेक्निक के उपड़ जरह यह बताएंगे कि यह सीरीज कैसी रही समझ में आ रहा है नहीं आरा थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूं अल्रेडी टॉपिक कवर कर चुका हूं अल्रेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूं लेकिन एक इंप कि हम से करते हैं कि हमको कितना quality मिनिमाइबनेशन ऑब वेस्टेज आप कि गलेगी करताkung लिख याद रखना इतनी बार याद रखना लिखा क्वालिटी में जाता है लेकिन होता प्रोड़क्टिविटी इंप्रूमेंट में क्योंकि यहां पर हम इनिमाइजेशन आप वेस्टेज करते हैं आगे बढ़ता हूं क्या कह रहा है जानता है यह जो डबबबल आसोशेशन उसको शिग सिग्सिग में मिला बॉल्थ फूट्फुले टाटा की कोंसी कंपभरी को मिला किसी को याद होगा नहीं होगा लेकिन गवाल शिद्धिया तो एक्जामियर को पता है कि आपने सही लिखा है तेक चाहि यह कह रहा है तो इस सर्विसेज यानि कि continuous इंप्रोव करना है minimization of the cost वेस्ट करना है और जो प्रोसेसे उसको स्मूथ बनाना है पास बनाना है क्या इसके अंदर सिक सिग्मा का स्टेंडर क्या ध्यान दीजिएगा सिक सिग्मा का स्टेंडर पर्फोर्मेंस प्रोड्यूस देडिफेक्ट फ्री डिफेक्ट नहीं होना चाहिए प्रोड़क के अंदर कितनी 99.999966 परसेंट यानि कि कितना साढ़े तीन एरर हो सकती है केवल पर वन मिलियान यानि 10 लाग के अंदर अगर आप 10 लाग यूनिट प्रोड्यूस करते हैं हाँ 10 लाग यूनिट प्रोड्यूस करते हैं तो कितनी एरर हो सकती है केवल 3.4 हो सकती है यानि एक्टी सी 99 परसेंट यानि कि डबबा वाला असूसियेशन यदि 10 लाग डबबे डिलिवर करता है तो केवल और केवल तीन डबबे ऐसे हो सकते हैं जो वो गलट डिलीवर करें यह उसकी केटेगरी है नेरो स्पाइंड वेसे उतना भी हुआ नहीं करते हैं वह 100% एक्टूरिसी के साथ अचीव करते हैं यानि कि सोचिए उनका क्वालिटी कंट्रोल कितना है यानि आप ऐसा सोचिए कि मेंड़ी का बर्गर वाला अगर बर्गर बनाता है दस लाख बर्गर बनाता है तो एक के भी टेस्ट में चेंग नहीं आ चींग को यह एक की ब्रेड़ जो उसकी बैकिंग है जो सौफने से सबसे पहले हमको डिफाइन करना है फिर मेंसर इंप्रोव कंट्रोल क्या करना है अगर कोई इसको अनलीसिस कर रहे हैं मेंसर और इसको इंप्रोव किया जाता है कि वह क्वालिटी कंट्रोल वह प्रोडक्शन इंप्रोव किया जाता है अब और एग्जांपल कि आपके लिए कर थरी बना रही है तो उसको आद हो सकती है उसकी कंपणी की प्रोड्लम में उसमें कहींisol रिप्ए होसकता है कहीं पर उसका लैड आशकता है कहीं तो उसके responsiveness में दिक्कत आ सकती है smart TV में तो सबसे पहले वो define करेंगे को कौन सी problem उनको face करनी होगी then उसको measure करेंगे वो problem hardware से है, software से है क्या उनसी measure कौन सी है, कितनी बड़ी हो problem है, कितना बड़ा issue है क्या motherboard change करना पड़ेगा, क्या screen change करनी पड़ेगी then analysis, उसका solution, कौन से solution है, हमारे budget के according कितना problem तो है लेकिन budget के according कितना time लगेगा, क्या quality aspect चेक के जाएंगे then improve, हम हर motherboard related problem है, उसको change कर दिया then उसको control किया, अगली बार वो motherboard related problem ना आए इसके लिए हम improvement कर रहे है, that is control अभी latest example इसको देता हूं, आपको ओला की जो two wheeler थी, वो blast होना शुरू हो गई, वो blast क्यों होना शुरू हुए, क्योंकि उन्होंने जो battery बनाई थी, वो इंडिया के weather की according नहीं हो पारी थी, उसमें report आया क्या कह रहे हैं कि battery बढ़ाने से इसकी speed तो बढ़ गई, उसका time duration तो बढ़ गया, लेकिन जो उसके standard से वो follow नहीं करेगा है, और इंडिया जो temperature है, यहाँ पर 45 degree तर टेंपेचर चला जाता है, तो गर्मी के मारे ओला का scooter blast होने शुरू हो गई, so that is the control technique, यहाँ पर की वो फ मुझे तो बड़ा मजा रहा है अज पड़ाने में, thank you